नमस्कार साथियों, अगर आप लोग पहले से मुझसे जुड़े हुए हो तो आप लोगों ने देखा होगा कि पहली क्लास में हम लोगों ने जो आपका सिविल सेवा परीक्षा है इसका क्या ऐतिहासिक परिदृश्य यानी कि ऐतिहासिक इसका बैकग्राउंड क्या रहा है, इसके बारे में हम लोगों ने जाना था। दूसरी क्लास में आपने देखा होगा कि जो आपका संघ लोक सेवा आयोग है इसके बारे में हम लोगों ने विस्तार से बात की हुई थी और बहुत ही हम लोगों ने साधारण शब्दों में देखा है ना, भारी भरकम शब्दों का हम लोगों ने उपयोग ही नहीं किया हुआ है। उसके बाद आपने देखा है कि UPSC का जो पैटर्न है कि इसमें कितनी परीक्षाएँ होती हैं, कितने कितने नंबर की होती हैं, और भी इससे रिलेटिव आपके जो भी क्वेश्चंस हैं उन सब के बारे में हम लोगों ने एक एक करके जाना था। आज की इस क्लास में हम लोग बात करेंगे प्रारंभिक परीक्षा के जो आपका civil service prelims होता है, यानी कि स्टेज पहला यानी कि चरण फर्स्ट, इसमें आप देखेंगे प्रारंभिक परीक्षा होती है जिसे आप लोग प्री prelims भी कहते हैं। तो इसका पाठ्यक्रम क्या होता है और इसमें कितने पेपर होते हैं, इन सब के बारे में हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। और आराम से अगर आप लोग देखते हैं तो मुझे लगता है कि सब कुछ आपकी समझ में भी आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप लोगों को कुछ डाउट बच जाते हैं, रह जाते हैं, आपके दिमाग में और भी इससे रिलेटिव कोई क्वेश्चंस आता है तो उसे भी बताइए, उसे भी हम लोग बात कर लेंगे इसमें। तो सबसे पहले आपको पिछली भी जो UPSC का हम लोगों ने पैटर्न देखा था उसमें भी बात की हुई थी कि कितने नंबर का होता है prelims और इसमें कितने क्वेश्चंस होते हैं आपके, लेकिन फिर से हम लोग देख लेते हैं क्योंकि हम लोग पाठ्यक्रम भी देख रहे हैं इसमें। तो इसका प्रारंभिक परीक्षा की अगर हम लोग पाठ्यक्रम की बात करें तो इसमें आप देखेंगे प्रारंभिक परीक्षा में आपके दो प्रश्न पत्र शामिल होते हैं। कितने पेपर होते हैं prelims में? दो पेपर होते हैं और आपको बता दूं कि एक ही दिन में होते हैं दोनों, ठीक है। तो पहला प्रश्न पत्र जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर कहते हैं, किस नाम से जानते हैं पहले प्रश्न पत्र को आप लोग? सामान्य अध्ययन के नाम से। और दूसरे पेपर को आप लोग जानते हैं सिविल सेवा में अभिव्यक्ति परीक्षण, जिसे आप लोग सामान्य तौर पर क्या कह देते हैं, सी सेट कह देते हैं। और याद रखिए ये सी सेट आपका क्वालिफाइंग पेपर होता है।
यानी का सीधा सा कहने का मतलब है कि आपके दो पेपर होंगे prelims में, एक तो आप देखेंगे क्या होगा जीएस का और दूसरा होगा आपका सी सेट का, सी सेट का, ठीक है। तो आपकी जो मेरिट लिस्ट यानी कि मुख्य परीक्षा में आप लोग पहुंचने के लिए आपको इसके नंबर के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी जीएस पेपर फर्स्ट के आधार पर। और दूसरा जो आपका सी सेट है ये केवल क्वालिफाइंग रहेगा, इसमें आपको 33% नंबर आप लोगों को चाहिए होंगे। लेकिन आप लोगों को ये भी बता दूं यहाँ कि मान लीजिए कि इसमें आपके 200 में से आपके 190 आ जाते हैं और जो सी सेट है इसमें आप लोग 33% नंबर नहीं ला पाते हैं तो आप लोग मुख्य परीक्षा में नहीं पहुंच पाएंगे। इसलिए सी सेट को भी हल्के में ना लें कभी भी। और कई लोगों को जानता हूं जिनका सी सेट की वजह से मुख्य परीक्षा में पहुंच पाने का सपना रुक जाता है। तो दोनों पेपर को आप लोग ध्यान से पढ़िए और आप देखिए कि सी सेट आपका ऐसा वैसा नहीं आता है, इतना सरल भी नहीं होता है। और एक सबसे बड़ी बात यह है कि तुक्का भी नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते हैं? क्योंकि माइनस मार्किंग होती है, ठीक है। और इसके लिए आप लोग याद रखा करिएगा, कम से कम 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के, या आप लोग बाजार से जाके खरीद भी सकते हैं, या फिर आपके पास फ़ोन है, स्मार्टफोन है, इसे आप लोग गूगल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो UPSC की मेन साइट पर आप लोग जाइए और लास्ट 5 से 6 साल पुराने क्वेश्चंस पेपर, फिर चाहे वो सामान्य अध्ययन के हों या फिर आप लोगों की चाहे सी सेट के हों, दोनों को डाउनलोड करके अपने पास रख लीजिए और एक से दो बार उन्हें नॉर्मल आप लोग पढ़ लीजिए कि किस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो इसमें याद रखिए दोनों प्रश्न पत्र में आपके सौ, दो सौ, दो सौ अंक के रहते हैं। जो पहला आपका सामान्य अध्ययन का होगा ये भी 200 नंबर का रहेगा और इसमें पहले पेपर में आपके 100 क्वेश्चंस रहेंगे, जो आप देखेंगे कि 2 नंबर का एक क्वेश्चंस आपका होगा। वहीं अगर हम लोग वहीं बात करें दूसरे प्रश्न पत्र जिसे आप लोग सी सेट के नाम से जानते हैं, इसमें आपके 80 क्वेश्चंस रहेंगे और लगभग आप देखेंगे ढाई परसेंट, ढाई नंबर यानी कि दो दशमलव पाँच नंबर का आपका एक क्वेश्चन इसमें शामिल होगा। और आपको पहले भी बता चुका हूं इसमें नेगेटिव मार्किंग रहती है। नेगेटिव मार्किंग का कहने का क्या मतलब है, अगर आप लोग किसी आंसर की में गोला भरते हैं, किसी क्वेश्चंस का आंसर लगाते हैं और वो गलत हो जाता है, तो आप लोगों को उसका भुगतान भी करना पड़ेगा।
समझ रहे हैं आप लोग? और एक बात और आपको बता दूं, मान लीजिए कि 100 क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं, इसमें से 10 क्वेश्चंस आप लोग छोड़ देंगे तो ना तो उसके नंबर मिलेंगे और ना ही उसके कोई उसके एवज में काटे जाएंगे। ना तो आपको फायदा हो सकता है ना ही नुकसान होगा 10 का। और याद रखिए, अगर आपने 10 क्वेश्चंस लगाए हुए हैं तुक्का से और अगर 10 में से 10 आपके गलत हो जाते हैं तो इनका आप लोगों को भुगतान भी करना पड़ेगा, ठीक है। और इसमें आप देखेंगे निगेटिव मार्किंग की बात करें, माइनस मार्किंग की, तो 3 उत्तर के गलत में एक सही उत्तर का बराबर अंक काट लिए जाएंगे। सीधा सा कहने का मतलब है कि मान लीजिए कि आप लोगों ने 4 क्वेश्चंस हैं, ठीक है, इसमें आप देखेंगे कि 3 क्वेश्चंस के आप लोग, चारों क्वेश्चंस के आंसर आप लोग आंसर की जो आंसर शीट आती है उसमें आप लोग गोला लगाते हैं और उसमें 3 क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। 3 क्वेश्चंस क्या होते हैं? गलत, और इसमें से एक क्वेश्चंस आपका सही हो जाता है, तो यहाँ बराबर हो जाएंगे, यानी कि 3 के बदले जो 3 गलत आपने लगाए हुए हैं वो एक आपका काट लेंगे क्वेश्चंस। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। अगर 3 क्वेश्चंस आप लोग गलत करते हैं तो एक जो आप लोगों ने सही किया होगा उसके नंबर कट जाएंगे उसमें, ये जरूर आप लोग याद रखिएगा। अभी तक आप देखते हैं कि लगभग सभी स्टेट पीसीएस में माइनस मार्किंग आप देखते हैं, लेकिन आप देखेंगे आपका एमपीपीएससी में माइनस मार्किंग नहीं है, लेकिन उत्तर प्रदेश में जो पीसीएस होता है, स्टेट सर्विस होती है जो आपकी स्टेट पीसीएस, इसमें आपका माइनस मार्किंग आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और सी सेट पेपर की अगर हम लोग बात करें तो इसमें क्वालिफाइंग रहता है, पहले भी बता चुका हूं। जो पहला पेपर होगा सामान्य अध्ययन का, इसी के आधार पर आपकी मेरिट लिस्ट बनती है और इससे आप लोग मुख्य परीक्षा में इसी के आधार पर पहुंच जाते हैं। लेकिन सी सेट में भी आपको क्वालिफाइंग तो करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कि इसमें आप लोग धड़क जाएं, इसमें फेल हो जाए कोई और आपका सामान्य अध्ययन में कितने भी क्वेश्चन सही हों फिर कुछ नहीं होने वाला है। और इसलिए प्रारंभिक परीक्षा पास करने के लिए किसी भी उम्मीदवार को सी सेट में पेपर में आपको 33% अंक, यानी कि आप देखेंगे 27 क्वेश्चंस, यानी कि 27 प्रश्न सही होना चाहिए और 66 अंक आपको मिनिमम प्राप्त करने होंगे, तभी आप लोग इसमें पास कहलाएंगे। और अगर वह इससे कम अंक प्राप्त करता है तो उसे फेल माना जाएगा। और आपका टॉप का निर्धारण सिर्फ प्रश्न पत्र पहले जो सामान्य अध्ययन है इसी के आधार पर किया जाता है। तो ये आप लोगों को मुझे लगता है कि आराम से आप लोग समझ गए होंगे, और नहीं समझे आप लोग तो एक बार और आप लोग रिपीट करके देखिएगा। अब बात आती है पाठ्यक्रम की।
यानी कि जैसे आप लोग syllabus कर देते हैं, तो इसे भी देख लीजिए प्रश्न पत्र फर्स्ट को, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन कहते हैं। और आप देखेंगे दो घंटे का होता है, ठीक है, दो घंटे का होता है। सबसे पहले आप देखेंगे यही पेपर होता है आपका, फिर आप देखेंगे दूसरी शिफ्ट में आपका सी सेट होता है, ठीक है। तो इसके पाठ्यक्रम की बात करें तो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की सामाजिक और जो भी सामाजिक इस तरह की घटनाएं हैं, इनसे आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। यानी कि सीधा सा कहने का मतलब है करंट अफेयर्स, फिर चाहे वो राष्ट्रीय हो या अंतर्राष्ट्रीय हो। और इसके लिए मैं कई बार बोल भी चुका हूँ और आने वाले समय में बात भी करेंगे हम लोग कि करंट अफेयर्स के लिए आपको कहाँ कहाँ से पढ़ना है, क्या स्रोत हो सकते हैं। लेकिन यहाँ एक नॉर्मल जानकारी दे देता हूँ कि आप लोग एक न्यूज़पेपर कम से कम फॉलो करते रहिएगा। राज्यसभा टीवी, लोकसभा टीवी ये भी आप लोग देखते रहिए, पीआईबी भी देखते रहिए। और अब तो आप देख रहे हैं कि राज्यसभा और लोकसभा टीवी एक मर्ज कर दिए गए संसद, तो उसी को भी आप लोग फॉलो करते रहिए। और एक न्यूज़पेपर आप ले सकते हैं, अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो आप देखिए दैनिक जागरण राष्ट्रीय संस्करण की बात कर रहा हूँ, या फिर आप लोग देखिए कि आपका लोकल में आता है जनसत्ता, तो जनसत्ता को भी आप ले सकते हैं। और याद रखिए हिंदी मीडियम से हैं आप तो आप देखेंगे आपकी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं होती है कि द हिंदू आप लोग पढ़ पाएँ। और अगर आप द हिंदू लेकर बैठते हैं तो दो से तीन घंटे तो आप लोगों को पढ़ने ही में ही निकल जाएंगे। तो ये भी आप लोग याद रखिए, आप लोग कोई भी न्यूज़पेपर आप लोग हिंदी का फॉलो करते रहिएगा। आजकल तो आप देख रहे हैं कि द हिंदू का भी आप देखिए हिंदी में एक तरह से कई क्लासें आपकी ली जाती हैं, तो आप लोग वहाँ से भी इसे कवर कर सकते हैं, ठीक है, देख सकते हैं। इसके बाद आप देखेंगे भारत का इतिहास और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से क्वेश्चंस पूछे जाएं। इसमें आप देखिए प्राचीन भारत हो, मध्यकालीन भारत हो, या फिर आप देखिएगा आपका आधुनिक भारत हो, और जो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन है इससे क्वेश्चंस प्रमुख मतलब अच्छी संख्या में क्वेश्चंस आते हैं, तो इसे भी आप लोग देखते रहिएगा, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे भारत एवं विश्व का भूगोल, भारत का भी भूगोल और विश्व का भी भूगोल, इनसे भी आपके क्वेश्चंस आएंगे। भारत एवं विश्व का प्राकृतिक सामाजिक आर्थिक भूगोल से आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इनके लिए स्रोत क्या है, इसे आने वाले समय में हम लोग जरूर बात करेंगे बड़े विस्तार से, एक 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 करके हम लोग एक एक सब्जेक्ट को लेकर।
भारतीय राजतंत्र की बात करें, जिसे आप लोग संविधान भी कह देते हैं, पॉलिटी भी कह देते हैं, तो इसमें भारतीय राजतंत्र और शासन संविधान, राजनीतिक प्रणाली, पंचायती राज, लोकनीति, अधिकारों संबंधित मुद्दे, इन सबसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इसमें आप देखते भी हैं, एक अच्छी चर्चित बुक है, आप लोगों ने देखा भी होगा, एम लक्ष्मीकांत, आप लोगों को पढ़ने की सलाह भी दी जाती है, उन्हें भी पढ़ लीजिएगा। लेकिन मेरी यही एक तरह से राय है कि आप लोग एन सी ई आर टी ज़रूर खरीद लें, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि बिना एन सी ई आर टी के कुछ उखड़ने वाला है। तो समय रहते हुए आप लोग आराम से दो तीन बार आप लोग पढ़ लीजिएगा। इससे क्या रहेगा कि आपका बेस बहुत मजबूत हो जाएगा। जब आप आंसर राइटिंग करने बैठेंगे तो आपके दिमाग में एक तरह से पॉइंट या फैक्ट का अंबार होगा और आप सबसे बेहतर आंसर लिख पाएंगे। ठीक है, फिर आप देखेंगे कि आर्थिक और सामाजिक विकास, इसमें आप देखेंगे सतत विकास, गरीबी, समावेशन, जनसांख्यिकी, सामाजिक क्षेत्र में की गई पहलें, इनसे आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। इसे सामान्य तौर पर आप लोग कह देते हैं इकोनॉमी, सोशल डेवलपमेंट, तो इन सबको आप लोग देख लीजिएगा। और उसके बाद आपके पर्यावरण एवं पारिस्थितिकी, जैव विविधता और जलवायु परिवर्तन संबंधी सामान्य मुद्दे, जिनके लिए विषयगत विशेषज्ञता की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कि इनका सीधा सा कहने मतलब कि नॉर्मल ही क्वेश्चंस इससे पूछे जाएंगे। इसमें आपको कोई पीएचडी करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक सामान्य विज्ञान, सामान्य विज्ञान से भी आपके क्वेश्चंस देखेंगे आप लोग, और इसीलिए कह रहा हूं कि कम से कम पाँच से छः साल पुराने क्वेश्चंस पेपर लगाओगे तो इसमें आप लोगों को और भी अच्छी जानकारी मिलेगी कि आखिर किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं। तो एक बार आप लोग डाउनलोड करके ज़रूर देख लीजिएगा। और वैसे मेरी तो राय यही है कि आप लोग खरीद लें तो और बेहतर रहेगा, क्योंकि खरीदने के बाद आपके पास पुस्तक कोई बुक रहेगी, उसे आराम से आप लोग पढ़ते रहेंगे। तो एक कहानी है पहले पेपर की, जिसे आप लोग सामान्य अध्ययन पेपर कहते हैं, जीएसबी कह देते हैं। अब देखिए आप लोग सी सेट, जो आप देखते हैं कि दूसरी शिफ्ट में होता है उसी दिन, जिस दिन आपका पहला पेपर होता है उसी दिन आपका दूसरी शिफ्ट में सी सेट होता है। और इसमें आप देखेंगे इसके पाठ्यक्रम की बात करें हम लोग, तो इसमें आप देखेंगे बहुत गम्यता, कॉम्प्रिहेंसिव, कॉम्प्रिहेंसिव। फिर आप देखेंगे संचार कौशल सहित अंतर्व्यक्तिक कौशल, फिर आप देखेंगे तार्किक कौशल एवं विश्लेषणात्मक क्षमता, निर्णय लेना और समस्या समाधान। फिर आप देखेंगे सामान्य सामान्य मानसिक योग्यता। फिर आप देखेंगे आधारभूत संख्यन यानी कि संख्याएं, उनके संबंध, विस्तार क्रम, दसवीं कक्षा स्तर का। लेकिन याद रखिए आप सभी जानते हैं कि ये थोड़ा टफ रहता है, कहने के लिए दसवीं स्तर का होता है, लेकिन हमारी और आपकी किस तरह से पढ़ाई होती है दसवीं तक आप सभी लोग जानते भी हैं। आंकड़ों का निर्वचन, इसमें चार्ट, ग्राफ, तालिका, आंकड़ों की पर्याप्तता, ये सभी भी कहा जाता है कक्षा दसवीं स्तर का ही रहेगा, तो इसे भी आप लोग देख सकते हैं। और आपको बता दूं कि प्रारंभिक परीक्षा जो होती है वस्तुनिष्ठ प्रकार की होती है, यानी कि ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस। इसमें आप देखेंगे एक प्रश्न होगा, उसके चार विकल्प होंगे, इनमें से एक विकल्प सही होगा, उस विकल्प को आप लोगों को चुनना होगा। तो ये कहानी है आपकी, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा का ये पाठ्यक्रम है आपका दोनों क्वेश्चंस पेपर के। अब बात आती है किताबों की, कि इसके लिए किताबें कौन-कौन सी पढ़नी है। तो उसे क्या करेंगे हम लोग कि एक पूरी क्लास ही आपकी ले लेंगे कि आखिर कौन-कौन सी बुक्स पढ़नी है आपको prelims के लिए, कौन सी बुक्स पढ़नी है आपको मुख्य परीक्षा के लिए। देखिए, लेकिन मेरा मानना यही है कि आप लोग एक मतलब प्रारंभिक परीक्षा के उद्देश्य से मत पढ़िए, यहाँ आप लोग धोखा खा जाएंगे। आप लोगों को prelims प्लस मेंस यानी कि लिखित परीक्षा, मेन एग्जाम, दोनों को ध्यान में रखते हुए आपको तैयारी करनी है, ठीक है। अगली क्लास में, आने वाली क्लास में हम लोग क्या करेंगे, मुख्य परीक्षा का पाठ्यक्रम क्या है उस पर बात कर लेंगे हम लोग। और आप देखेंगे जो हिंदी के, हिंदी और इंग्लिश का पेपर होता है या आपकी क्षेत्रीय भाषा रहती है, तो अपने हिसाब से अगर हिंदी के अलावा आपकी कोई क्षेत्रीय भाषा आप लोग चयन करते हैं तो उसका आप लोग देख लीजिएगा डाउनलोड करके, लेकिन हिंदी के बारे में हम लोग ज़रूर बात करेंगे, ठीक है। और आपके जो चार जीएस के पेपर होते हैं उन्हें भी हम लोग देख लेंगे, उनका पाठ्यक्रम क्या है, और ऑप्शनल को भी हम लोग देख लेंगे। जैसे आपका इतिहास ऑप्शनल होगा, या फिर आप देखिए जियोग्राफी, इन्हें हम लोग पहले देख लेंगे। और आपके बाद में अगर आपको लगता है कि कोई ऑप्शनल, दूसरे ऑप्शनल पर बात करनी है तो आप बताइएगा, उस पर ही हम लोग देख लेंगे, ठीक है। और एन सी ई आर टी आप लोग अभी से पढ़ना शुरू कर दीजिएगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि बिना एन सी ई आर टी के कुछ उखड़ने वाला है। और यहाँ तक आजकल आप लोग स्टेट पीसीएस का देखिए, स्टेट पीसीएस भी निकालना है आप लोगों को, तब भी एन सी ई आर टी पढ़नी है।
और कई बच्चे कहते हैं कि वो एन सी ई आर टी हम लोग शुरू में पढ़ी भी हुई हैं। आप और हम बेहतर जानते हैं कि आपने वहाँ पास होने के लिए केवल पढ़ी हुई है, अपना बेस मजबूत करने के लिए वहाँ आपने नहीं पढ़ी हुई है। अगर आपने पढ़ी भी है फिर भी मैं कहता हूँ कि एक से दो बार आप लोग फिर भी पढ़ लीजिएगा। और एन सी ई आर टी पढ़ने के बाद आप स्पेशल बुक्स उठा लीजिए। मान लीजिए कि आप लोगों ने पॉलिटी की एन सी ई आर टी ख़त्म कर दी है, तो उसके बाद आप लोग एम लक्ष्मीकांत ले लीजिए। और भी बता देंगे आपकी इस तरह की पॉलिटी की अगर बुक्स और भी हैं स्पेशल तो उन्हें भी हम लोग बता देंगे, तो उन्हें भी आप लोग पढ़ सकते हैं। तो यही कोचिंग का उद्देश्य रहता है मुझे लगता है कि आपको स्टडी मटेरियल यानी कि जो भी आपकी पुस्तकों की बात करें या फिर और भी जो भी आपका मटेरियल है वही उपलब्ध कराया जाता है। बाकी पढ़ना तो आपको है, मेहनत तो आपको करनी है, अब जो करना है आप लोग करते रहिएगा। चलिए हमें इजाज़त दीजिए और आगे हम लोग मिलते रहेंगे। मुख्य परीक्षा का हम लोग पाठ्यक्रम देखेंगे, वो बहुत ही आराम से देखते रहेंगे। फिर भी आपको लगता है कोई डाउट है तो बताइएगा, उसे भी आपका जो भी समाधान होगा करते रहेंगे हम लोग।